आपकी स्क्रीन पर है 26 अप्रैल को Tech Mahindra की जो स्टॉक मूवमेंट थी, प्राइस मूवमेंट थी, उसका चार्ट। तो यस, आप देख सकते हैं कि Tech Mahindra ने प्रीवियस क्लोज 1190 से 10% तक की हाइक दिखा के 26 अप्रैल को 1342 का लेवल टच किया और क्लोज हुआ 8% हाइक पे, यानी 1280 के लेवल पे। इसके एक दिन पहले Tech Mahindra ने रिजल्ट डिक्लेयर किए थे, क्वार्टरली रिजल्ट्स, एंड जो क्वार्टरली रिजल्ट्स थे वो इतने अच्छे नहीं थे। अगेन आपकी स्क्रीन पर है। अगर हम एस्टिमेट्स देखें डी स्ट्रीट के तो वो भी मिस किए थे कंपनी ने, और अगर हम रिजल्ट्स देखें तो revenue, profit after tax, margin, सभी चीजों में डाउनफॉल था क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी। तो फिर ऐसा क्या हुआ कि नेक्स्ट डे इतनी अच्छी मूवमेंट दिखाई Tech Mahindra में, डिस्पाइट द फैक्ट कि पिछले एक साल में नेगेटिव रिटर्न्स कंपनी ने दिए हैं और आईटी की अगर हम बात करें तो आईटी सेक्टर भी अभी बहुत अच्छा नहीं कर रहा है। तो यही आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या रीजन रहा कि Tech Mahindra ने इतनी अच्छी मूवमेंट दिखाई। उसके बाद में जो रेटिंग एजेंसीज हैं उन्होंने अपनी रेटिंग्स रिवाइज की है, नए टारगेट्स दिए Tech Mahindra के, क्या है वो targets, and at the end मैं आपको अपना रिकमेंडेशन दूंगी कि मुझे क्या लगता है क्या हमारी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए Tech Mahindra के केस में विथ फैक्ट्स एंड फिगर्स। तो वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक पूरा देखिएगा, और अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है, वीडियो अच्छा लगता है और आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे subscribe and bell button press करके इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि पर्सनलाइज्ड वे में, कस्टमाइज्ड वे में मैं आपकी हेल्प करूं, आपको आपके वेल्थ क्रिएशन जर्नी में सपोर्ट करूं, आप अपना फोन उठाइए, मुझे कॉन्टैक्ट कीजिए nine eight two one six double one double six seven पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। एंड अभी आप अगर अप्रैल में प्लान लेंगे तो आपको बेनिफिट होगा क्योंकि हम अपने रेट्स जो है प्लान्स के वो रिवाइज करने वाले हैं। So definitely this is the good time. और अगर हम देखें अभी इलेक्शंस की वजह से थोड़ी सी मार्केट में वोलेटिलिटी है, इसका हम बेनिफिट ले सकते हैं क्योंकि लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली अमृत काल का शुरुआत हो चुकी है और इंडियन इकोनॉमी एक बहुत अच्छी पोजीशन पर है। अभी ये बहुत अच्छा टाइम है इन्वेस्ट करने का। So now let's get started. जैसा मैंने आपको बताया कि 10% तक की ग्रोथ 26 अप्रैल को ट्रेडिंग सेशन में Tech Mahindra के स्टॉक ने दिखाई, जबकि 25 अप्रैल को जो रिजल्ट्स थे वो इतने अच्छे नहीं थे। ये जो स्पाइक आई थी इसका रीजन था कि जो एमडी है Tech Mahindra के मिस्टर मोहित जोशी, उन्होंने अपनी मैनेजमेंट कमेंट्री बहुत अच्छी दी। उन्होंने एक 3 साल का विजन 2027 के बारे में बताया और ये कहा कि ये 3 साल में Tech Mahindra के लिए एक टर्न अराउंड स्टोरी होगी। तो क्या इतना स्ट्रांगली इस विजन 2027 में उन्होंने कहा वो भी हम देखेंगे, और इसकी वजह से क्या एक्चुअली Tech Mahindra डिजर्व करता है इस तरह की स्पाइक और क्या ये टाइम है इसे बाय करने का या फिर एक्यूमुलेट करने का।
ये हम देखेंगे आज की वीडियो में। सबसे पहले क्वार्टरली रिजल्ट्स एक मिनट में फटाफट से रिव्यू कर लेते हैं। सो बेसिकली अगर क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो टॉप लाइन जो है वो डिक्रीज हुई है 6.17% से, प्रॉफिट डिक्रीज हुआ है 40.86% से ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। प्रीवियस ईयर का अगर हम प्रीवियस क्वार्टर का रेवेन्यू देखें तो 1.76% से डिक्लाइन है। अगर ऑपरेटिंग इनकम की हम बात करें तो 9.29% से डाउन है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे and year on year basis पे 51.61% डाउन है। अर्निंग पर शेयर 9.86 है for quarter four, which is again decreased by 31.4% year on year basis पे। तो डेफिनेटली जो रिजल्ट्स है बहुत अच्छे नहीं है, खराब है। इनफैक्ट अगर हम देखें ओवरऑल जो पैट है वो 41% डाउन हुआ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, 661 करोड़ पैट डिक्लेयर किया है। 28 रुपीस पर शेयर का डिविडेंड भी कंपनी ने डिक्लेयर करा है, जो एक इन्वेस्टर्स के बीच में पॉजिटिव रहा है। Now coming on to the 3 year road map और द विजन 2027 प्लान जो एमडी जोशी ने बताया और जिसके बेसिस पे ये स्पाइक मार्केट ने इतना पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया Tech Mahindra के स्टॉक में, तो देखते हैं कि क्या है ये विजन 2027 और कितना इसमें एसेंस है, कितना इसमें सब्सटेंस है, क्या ये एक्चुअली इस स्टॉक को इस स्पाइक के वर्थ बना देता है। क्योंकि आप देखिए 10% का हाइक, मतलब 1190 से 1342 का लेवल टच किया है स्टॉक ने, which is a big thing. So क्या है ये विजन 2027, ये देखते हैं। ऑर्गेनाइजेशनल रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ कोर्स उन्होंने बात की है इसमें, और ये फेजेस में रहेगा, तीन फेजेस में इसको डिवाइड किया है। फेज 1 जो रहेगा वो फाइनेंशियल ईयर 2025 रहेगा, फेज 2 2026 एंड फेज 3 वुड बी 2027। इस प्रोजेक्ट का जो नाम दिया गया है वो दिया गया है प्रोजेक्ट Fortius, एंड इसका टारगेट है जो मार्जिन ग्रोथ है उसको इंक्रीज करना। Now year on year basis पे देखते हैं फाइनेंशियल ईयर 2025 जो नाम दिया है वो है turn around phase. Project Fortius का जो फर्स्ट फेज है turn around phase, that is financial year 2025। इसमें जो फोकस रहेगा वो रहेगा न्यू ऑर्गेनाइजेशन की anchoring, investing into key accounts, markets and service lines, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं क्योंकि लिमिटेड पैसा है तो इंपॉर्टेंट जगह पर कहाँ कहाँ लगाना है। And at this stage the work will be to integrate front end portfolio companies, focus on turbocharge program for key account growth, मतलब कि पूरा फोकस फाइनेंशियल ईयर 2025 में रहने वाला है की अकाउंट्स पे। Financial year 2026 that would be the stabilization phase. Stabilization phase में ये जो इन्वेस्टमेंट्स है कंपनी में वो और ज़्यादा ये लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इन्वेस्टमेंट्स आएंगे। एंड प्रोजेक्ट Fortius का तब जो फोकस होगा वो होगा कॉस्ट सेविंग की प्रोग्रेस पे फोकस करना। फर्स्ट ईयर में फोकस किया जा रहा है कि जो की अकाउंट्स है उसको कितनी अच्छी सर्विसेज दे सकते हैं, उसको कितने अच्छे से केटर कर सकते हैं, एंड जो फाइनेंशियल ईयर 2026 यानी कि फेज 2 है उसमें कॉस्ट सेविंग पे फोकस रहेगा। Now coming on to the final phase that is financial year 2027, जिसको रीपिंग रिटर्न्स का नाम दिया गया है। इसमें लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चरल मिक्स पे फोकस किया जाएगा, कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट जो होगा पिरामिड में उस पर फोकस किया जाएगा। कंपनी फर्दर डबल करेगी अपना telecom business, manufacturing business, BFSI and AI vertical, इन चारों पे फोकस करेगी। अभी जो मैं आपको अपनी स्ट्रेटेजी बताऊंगी उसमें आपको पता पड़ेगा कि yes, Tech Mahindra is not only into one but उसका बहुत ज़्यादा वाइड रेवेन्यू मिक्स है और ये सारे जो सेगमेंट्स है वो उसमें आते हैं। The next focus of financial year 2027 यानी कि final phase would be to expand EBIT, earning before income and tax margin, to 15% and have higher top line growth as compared to the peer group, which is average 6 to 7% in IT service players. So definitely जो अभी जो 6 to 7% चल रही है उसको ये 15%, तीन साल में 15% का टारगेट लेने, which is just double. तो अगर ये जो प्लानिंग की है, अगर ये एग्जीक्यूट हो जाती है, definitely this is a very good planning और इससे Tech Mahindra की पोजीशनिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। लेकिन अगर हम रेटिंग एजेंसीज का ओवरव्यू देखें कि क्या ब्रोकरेज फर्म्स ने एनालिसिस किया है और रेटिंग्स दी है, तो 27 अप्रैल को 37 एनालिसिस हमारे पास अवेलेबल है जो कंपनीज ने, एनालिस्ट ने अपनी अपनी रेटिंग्स दी है। किसी ने स्ट्रॉन्ग सेल रेटिंग भी दी है, किसी ने स्ट्रॉन्ग बाय दी है, किसी ने होल्ड दी है। सो लेट्स सी, जो 10 एनालिस्ट है उन्होंने होल्ड रेटिंग दी है, 12 एनालिसिस ने सेल रेटिंग दी है, दो एनालिस्ट ऐसे हैं जिन्होंने कहा है कि स्ट्रॉन्गली सेल, 6 एनालिस्ट ऐसे हैं जिन्होंने बाय रेटिंग दी है एंड 7 एनालिस्ट ने कहा है स्ट्रॉन्ग बाय। सो बहुत ही डाइवर्सिफिकेशन रेटिंग्स है। Now coming on to the view which I have to share, जो मेरा खुद का पर्सनल एनालिसिस है और उसके बेसिस पे जो मेरी खुद की पर्सनल स्ट्रेटेजी है, और ये सब सुन के फिर आप अपना खुद का एनालिसिस करके डेफिनेटली अपनी खुद की स्ट्रेटेजी ड्रॉ कर सकते हैं। सो नाउ अगर आप देखो आपकी स्क्रीन पर एक चार्ट है जिसमें मैं आपको Tech Mahindra का करंट रेवेन्यू मिक्स दिखा रही हूँ, जिसमें जो मेजर रेवेन्यू है वो टेलीकॉम बिजनेस से आ रहा है which is 39.6%, then it is manufacturing 16.3%, BFSI 16.5%, others 10.8%, tech and media 9.3% and retail 7.5%. So yes, this revenue mix is very appealing and interesting to me. जैसे हम रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, सिमिलरली Tech Mahindra का भी जो रेवेन्यू मिक्स है, it is not only catering to IT now, it is not only focus to AI now, it is not only focus to telecom. ये हर चीज में काम कर रहा है, इवन रिटेल में भी इसका प्रेजेंस है। टेलीकॉम में अगर हम बात करें तो 5G पे ये काम कर रहा है। सो डेफिनेटली जो Tech Mahindra की वर्किंग चल रही है इंटरनली, वो मुझे, अ, मतलब आई फील कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चल रही है at this point of time. एक दूसरा चार्ट आपकी स्क्रीन पर है which says digital operation service framework जो है Tech Mahindra का वो दिखा रहा है। And see this is very robust planning.
आप देखो पहले रोड मैप, केपीआई फॉर्मुलेशन, उसके बाद में customer 360, campaign management, content marketing, e commerce operation, search marketing, social media, personalisation, automation, analytics, content and creative, demand gen, assessment, strategy, cross channel orchestration, process management, government initiatives. So what I feel is कि जो ऑपरेशन ट्रांसफॉर्मेशन ये जिस तरीके से कर रहे हैं, they are catering to each and everything, उन्होंने हर चीज़ अकाउंट फॉर की है। सो डेफिनेटली अगर मैं प्लानिंग की बात करूं, फंडामेंटल एस्पेक्ट की बात करूं, that is very very strong. Now the only apprehension right now is कि तीन साल के हम बात कर रहे हैं, ऐसे में ग्लोबल इकोनॉमी अभी थोड़ा सा टर्मोइल में है, तो Indian economy is doing very good, but since this is a MNC, ये इसका ग्लोबल प्रेजेंस है, तो ग्लोबल जो टर्मोइल चल रहा है वो भी अफेक्ट करेगा। एंड सेकंड चीज़ है कि मैनेजमेंट या कोई भी चीज़, you never know, it might change and might affect ये इस पूरे प्लान का execution, but the base, the planning is very good और अभी तक का जो एग्जीक्यूशन हुआ है that is also really good. आपकी स्क्रीन पर एक तीसरा चार्ट है which shows the technology transformation services Tech Mahindra is working on and which is very appealing to me. तो मुझे ये लगता है at this point of time and in fact काफ़ी पहले से भी जिन लोगों ने मुझसे पीएमएस लिया हुआ भी है उन्हें भी मैंने ये चीज़ सजेस्ट की है, मतलब मैं Tech Mahindra को थोड़े काफ़ी टाइम से एक्यूमुलेट या बाय ऑन डिप्स वाली कैटेगरी में रख रही हूँ कि ये जो अभी करेक्शन आ रहा है, ये जो वोलेटिलिटी है स्टॉक में, ये अभी हमारे लिए एक्यूमुलेट करने के लिए एक बहुत अच्छा टाइम है, क्योंकि जब ये ब्रेकआउट देगा तब ये बहुत अच्छी ग्रोथ देगा। You know, आप देखते हो ब्लू चिप जो स्टॉक्स हैं वो जब ब्रेकआउट देते हैं तो एक एक दिन में सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ रुपए बढ़ते हैं and then they are uncatchable. अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आप एक बात देखो, अगर हम लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो क्रिएट कर रहे हैं, the company is good dividend paying, अभी इतने डिफिकल्ट टाइम्स में जब रिजल्ट्स इतने अच्छे नहीं आए तब भी डिविडेंड 28 रुपीज पर शेयर का दिया है Tech Mahindra ने, तो एक सेकेंडरी सोर्स ऑफ इनकम आपका जनरेट हो ही रहा है, पैसिव इनकम। उसके अलावा स्टॉक अपने आप में भी मूव कर रहा है। आई अग्री कि पिछले एक साल में उसने नेगेटिव रिटर्न दिए, बट अगर आप ओवरऑल पाँच या दस साल के रिटर्न्स देखोगे तो अच्छे हैं। ओवरऑल आईटी सेक्टर अभी अच्छा नहीं कर रहा था, ऐसा नहीं कि सिर्फ इस कंपनी ने अच्छे नहीं दिए। जो इसका डाइवर्सिफिकेशन है, जो कि आज के टाइम पे मुझे लगता है in this era this is very important, and हर बढ़िया कंपनी जो है वो डाइवर्सिफिकेशन पे फोकस कर रही है, और इसका जो डाइवर्सिफिकेशन मिक्स है सारे ही फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस मॉडल्स हैं। So what I feel is कि for long term, for three years, five years, ten years down the line, the stock is really good. So at this point definitely it's a time to accumulate या buy, but it has to be buy on dips. FOMO नहीं होना चाहिए कि आप फियर ऑफ मिसिंग आउट के केस में एकदम कितना भी बड़ा हुआ रेट है उसमें बहुत सारा ले लो, क्योंकि फिर एवरेजिंग करना पॉसिबल नहीं होगा। अगर आपने हंड्रेड स्टॉक सपोज कीजिए कि अभी जब थर्टीन फोर्टी का रेट उसने टच किया उस दिन आपने ले लिए होते, थर्टीन ट्वेंटी पे सपोज आपने कि इतना अच्छा मूवमेंट दिखा रहा है रिजल्ट्स के बाद में आपने ले लिए सौ स्टॉक्स, तो आपने एक मेजर चंक अपना इन्वेस्ट कर दिया। अब उसके बाद सेम डे वो ट्वेल्व एट्टी के रेट पे आया। अगर आप देखो इलेवन नाइनटी प्रीवियस डे का क्लोज था, उसे एटी पे वो बंद हुआ, यानी वो बढ़ के बंद हुआ, लेकिन अगर आपने 1320 पे बाइंग कर ली तो आपके लिए वो नेगेटिव रिटर्न में बंद हुआ। सो, जितना इम्पोर्टेंट एक स्टॉक का सिलेक्शन है उतना ही इम्पोर्टेंट उसका एंट्री टाइम, एग्जिट टाइम भी है। सो, धीरे धीरे एस मोड में या फिर खुद ही ट्रैक करते हुए धीरे धीरे बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी रखिए, बाय एवरेज होल्ड कीजिए and definitely I think this is a good stock for long term. इसी तरह से अपडेटेड रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा वो आप नीचे कमेंट करके बताइए, आप क्या स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करने वाले हो वो कमेंट करके बताइए, और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you so much.